नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और उपस्थित हूं फिर से एक नए वीडियो के साथ। यहां पर यह वीडियो होने वाली है महिलाओं के पैरों से संबंधित, इसीलिए वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखें ताकि कोई भी जानकारी आपसे छूटने ना पाए। दोस्तों, अगर जिस औरत के पांव ऐसे होते हैं तो ऐसे में उसका पति, घर परिवार और सब कुछ बर्बाद हो जाता है। शास्त्रों में भी बताया गया है कि ऐसे पांव वाली औरत पूरे घर का विनाश कर देती है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र में मनुष्य के हाव भाव, चेहरे और शारीरिक बनावट के आधार पर कई पहलुओं पर विस्तार से चर्चा की गई है। इस शास्त्र में बताया गया है कि स्त्री के पांव उसके पति के भविष्य के बारे में काफी कुछ बताते हैं। दरअसल हर स्त्री के पैर में कुछ खास निशान होते हैं जो उसके पति के उज्जवल भविष्य का संकेत देते हैं। साथ ही यह भी बताते हैं कि वो आपके घर के लिए अनलकी है या फिर लकी। लेकिन आप ये भी जान लें कि ऐसे पैरों वाली औरत आपको बर्बाद कर सकती है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के मुताबिक अगर किसी स्त्री के पांव के तलवों पर चक्र, ध्वज या स्वास्तिक का निशान हो तो उस संबंधित स्त्री से विवाह करने वाले पुरुष को राज सुख प्राप्त होता है। वो राजा की तरह जीवन बिताता है। और दोस्तों, इतना ही नहीं, उसकी पत्नी को भी रानी के जैसा सम्मान प्राप्त होता है। ऐसी स्त्री पति के लिए किसी वरदान से कम नहीं होती। ऐसे में उन्हें जीवन में ढेर सारी सफलता और खुशी भी प्राप्त होती है। नंबर दो, ये बन सकती है चिंता का कारण। दोस्तों, जिस स्त्री की अनामिका उंगली की लंबाई अंगूठे और तर्जनी उंगली से अधिक बड़ी होती है तो ये इस बात की ओर इशारा करती है कि वो स्त्री अपने पति के लिए चिंता का सदैव कारण बनी रहती है। यदि किसी स्त्री के पैर की मध्यमा और अनामिका उंगली की लंबाई लगभग समान होती है तो उसके पति की आर्थिक स्थिति को लेकर हमेशा ही समस्या बनी रहती है। नंबर तीन, दोस्तों, शास्त्र के अनुसार अगर चलते समय स्त्री के पैर की कनिष्ठिका और अनामिका उंगली जमीन को स्पर्श नहीं करती तो ये कम उम्र में ही विधवा हो जाने का संकेत हो सकता है।
नंबर चार, दोस्तों, अगर किसी स्त्री के पैर के तलवों पर कमल का निशान बना हो तो ये इस बात का संकेत होता है कि संबंधित स्त्री का पति राजनीति के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेगा। समाज में मान सम्मान प्राप्त होने के साथ ही हमेशा उसको प्रसिद्धि का साथ मिलेगा। नंबर पांच, दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि अगर स्त्री के पैरों की एड़ी गोल, कोमल, सफाचट और आकर्षक होती है तो ऐसी स्त्री उसके पति के लिए वरदान होती है। ऐसी स्त्रियां जहां भी जाती हैं वहां दौलत खुद चलकर आती है और ऐसी महिलाओं को चकाचौंध भरी जीवन शैली प्राप्त होती है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग, इंफॉर्मेटिव, नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।